Hello kids, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. This is me Shipra Tiwari. बहुत बहुत स्वागत है इस चैनल में। आपको प्रोवाइड कराया जाता है बिल्कुल बेहतरीन एक नंबर एजुकेशन, ताकि आप अपने लाइफ में बहुत बेहतरीन कुछ कर सके। ठीक है, सो लास्ट क्लास में मैंने आपको क्या पढ़ाया था? लास्ट क्लास में मैंने आपको पढ़ाया था, चलो एक क्विक रिवीजन ले लेते हैं। लास्ट क्लास में मैंने आपको पढ़ाया था सिमेट्रीज के बारे में। किसके बारे में? सिमेट्रीज के बारे में। और मैंने आपको बताया था classification on the basis of blood vascular system. ठीक है, ब्लड वेस्कुलर सिस्टम में मैंने आपको बताया था कि एक होता है ओपन टाइप का ब्लड वेस्कुलर सिस्टम और एक होता है क्लोज टाइप का blood vascular system. Open type का ब्लड वेस्कुलर सिस्टम में हम लोगों ने पढ़ा, प्यारे विद्यार्थियों, क्या हमने ये पढ़ा कि इनमें किसी भी प्रकार की ब्लड वेसल नहीं होती, और अगर होती है तो वो हार्ट से जुड़ी होती है। हार्ट जैसे ही ब्लड पंप करता है वो अपनी ब्लड वेसल को देता है और ब्लड वेसल पूरे टिश्यूज को दे देती है। तो इनके में कोई ब्लड वेसल बहुत ज्यादा होती नहीं है, तो इनका ब्लड एक ओपन स्पेस में रहता है जिसको आप कहते हैं साइनसेस। इसे आप कहते हैं ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम। एग्जाम्पल होता है आर्थ्रोपोडा, नॉन सेफेलोपोड्स। नॉन सेफेलोपोड्स के अंदर जो होते हैं ये मोलस्का का ही पार्ट है। और tunicates, tunicate is the sub phylum of the Chordata. ठीक है, इसके अंदर ट्यूनिकेट्स, स्क्वर्ड वगैरह इसी के अंदर आते हैं। क्लोज टाइप के अंदर आते हैं सिफेलोपोड, जैसे कि आपके ऑक्टोपस, स्क्विड वगैरह, और आपके जो वर्टिब्रेट्स होते हैं वो भी क्लोज टाइप के सर्कुलेटरी सिस्टम के अंदर आते हैं। ठीक है, नाउ फिर मैंने आपको बताया था सिमेट्री। सिमेट्री में मैंने आपको बताया था कि किसी भी ऑर्गेनिज्म में जो डिवीजन प्लेन होता है उसके आधार पर डिफरेंट टाइप की सिमेट्रीज हो सकती हैं। जो ऑर्गेनिज्म जितना ज़्यादा लेस डेवलप्ड होता है उसकी सिमेट्री या उसके प्लेन्स या उसके उतने पार्ट किए जा सकते हैं। ठीक है, पर अगर जो ऑर्गेनिज्म जितना ज़्यादा डेवलप्ड होता है उसके डिवीजन प्लेन उतने कम होते हैं। जैसे एसिमेट्री, एसिमेट्री मतलब कि कोई डिवीजन प्लेन ही नहीं है आपका। ठीक है, आ, मतलब आपको कभी भी इक्वल भाग में हम काट ही नहीं सकते, वो होते हैं एसिमेट्री, जैसे स्पॉन्जेस। फिर मैंने आपको बताया था रेडियल सिमेट्री, जिसमें मैंने आपको बताया था कि इसमें क्या करना है आपको कि सेंटर से आप इस ऑर्गेनिज्म को कितने भी प्लेन्स में डिवाइड कर सकते हैं। एग्जाम्पल is Cnidaria. Cnidaria का मतलब होता है सिलेंट्रेटा, इसके अंदर हाइड्रा, जेलीफिश, स्टारफिश, ठीक है, और इकाइनोडर्मेटा। ठीक है, ओके। एसिमेट्री का एक और एग्जाम्पल होता है जैसे कि पाइला। पाइला के पाइला जो है वो मोलस्का का पार्ट है, एडल्ट पाइला में उसकी कोई सिमेट्री नहीं होती। जैसे कि यूरोकॉर्डेटा जो होते हैं, Urochordata is a sub phylum of the this chord आपका कॉर्डेटा, बट इसका भी कोई सिमेट्री नहीं होती। एग्जाम्पल is Herdmania. उसके बाद बायलेटरल सिमेट्री मैंने आपको बताई थी। बायलेटरल सिमेट्री का मतलब होता है किसी भी ऑर्गेनिज्म को आप सेंटर से दो इक्वल हाफ्स में डिवाइड कर सकते हैं।
फिर मैंने आपको एक बताई थी बायरेडियल सिमेट्री, जिसमें मैंने आपको बताया था कि आप सेंटर से दो इक्वल भाग में बांट कर सकते हैं और ऐसा ट्रांसवर्स सेक्शन से दो इक्वल भाग में डिवाइड कर सकते हैं। एग्जाम्पल इज टीनोफोरा, ठीक है, ओके। नाउ तो मैंने आपको इतनी सारी चीजें बताई थी और फिर मैंने आपको बताया था जर्म लेयर। किसी भी ऑर्गेनिज्म में दो जर्म लेयर्स होती हैं। बॉडी में जितने भी ऑर्गन्स बनते हैं, जितने भी ऑर्गन सिस्टम बनते हैं, वो एक्चुअली कुछ सेल्स की वजह से बनते हैं। जिन सेल्स की वजह से आपकी बॉडी में ऑर्गन सिस्टम बनता है या ऑर्गन्स बनते हैं, वो एक्चुअली इन्हीं जर्म लेयर की वजह से बनते हैं। बेसिकली ह्यूमन बॉडी के में तीन जर्म लेयर्स होती हैं, एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मीजोडर्म। पर हर ऑर्गेनिज्म में आ, तीनों जर्म लेयर हो ये बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। जिन ऑर्गेनिज्म में दो जर्म लेयर्स होती हैं उन्हें हम कहते हैं बेटा डिप्लोब्लास्टिक। इनके में एक्टोडर्म और एंडोडर्म होती है, पर बीच वाली लेयर जिसे हम कहते हैं मीजोडर्म वो नहीं होती, ठीक है, ओके। मीजोडर्म जिनके में एक एसेलुलर चीज भरी रहती है जिसको आप कहते हैं मीजन मीजोग्लिया, ठीक है, एग्जाम्पल इज सीलेंट्रेटा। पर जिन ऑर्गेनिज्म में वेल डेवलप्ड बॉडी होती है उनके में तीन जर्म लेयर होती है, उन्हें आप कहते हैं ट्रिप्लोब्लास्टिक। क्या कहते हैं? ट्रिप्लोब्लास्टिक, ठीक है। Example is Platyhelminthes to the Chordata, ठीक है। ये मैंने आपको एग्जाम्पल्स बताए थे, ठीक है। सो, मैंने आप अच्छा इसका एक आप लोग फटाफट से ये स्क्रीनशॉट जो है आपने ले लेना है, ठीक है। तो अब आप ध्यान से समझें, अब हम लोग पढ़ने वाले हैं, आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, आज अब हम लोग पढ़ने वाले हैं सीलोम के बारे में। So take the screenshot of this. पढ़ने वाले हैं एक नई चीज Basis of Classification में, which is the body plan. NCERT में अगर आप खोलेंगे तो ये आपको ऊपर की ओर दिखाई देगा, जहां लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन के बाद जो सेकंड पेज है उसके ऊपर दिखाई देगा बॉडी प्लान, ठीक है। NCERT को घोट के रट के पी लेना है अपने को। NCERT is the most important book, ठीक है। लोग अगर पूछे कौन सी बुक, कौन सी बुक, कौन सी book, no book, nothing, NCERT is best book, ठीक है। बाकी कौन सी बुक पढ़नी है वो मैं आपको बाद में बताऊंगी, ठीक है, जब हम क्वेश्चन करेंगे, okay. Now let's get started with the body plan, ठीक है। Animal kingdom में मेटाजोआज में we have basically three types of body plan, ठीक है। अभी आपने पढ़ा लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, पर अब हम लोग पढ़ने वाले हैं बॉडी प्लान के बारे में। क्या होता है बॉडी प्लान? देखिए किस तरीके से आपकी बॉडी जो है ऑर्गेनाइज्ड है। अभी आपने पढ़ा ये ये ऑर्गेनाइजेशन होता है, सेल से बनी हुई बॉडी, टिश्यू से बनी हुई बॉडी, ऑर्गन से बनी हुई बॉडी। पर अब आप देखेंगे कि किस तरीके से बनी होती है, कैसे बनी, पहले देखा किस तरीके से बनी, आज आप देखेंगे, ठीक है। बॉडी प्लान में सबसे पहले हम लोग बात कर रहे हैं सेल एग्रीगेट बॉडी प्लान के बारे में। सेल एग्रीगेट बॉडी प्लान के बारे में अगर हम लोग बात करें तो इस प्रकार की बॉडी में कोई ओपनिंग नहीं होती, या मैं कहूं कि इनके बॉडी में खूब सारी ओपनिंग्स होती हैं, ठीक है। इनके बॉडी में कोई स्पेसिफिक ओपनिंग नहीं है प्यारे बच्चों कि एक माउथ है और एक एनस है, नो, इनकी बॉडी में खूब सारी ओपनिंग है, ठीक है। तो जब आपके बॉडी में बहुत सारी ओपनिंग्स हो और पानी जो बेसिकली जो भी स्पॉन्जेस होते हैं, जो, जो कि इसका एग्जाम्पल है, जो फाइलम स्पॉन्ज का है, पॉरीफेरा का है, ये सब कहाँ रहते हैं? मराइन वाटर भी होते हैं, स्पॉन्जिला को आप छोड़ दीजिए, ठीक है। तो जितने भी ऑर्गेनिज्म रहते हैं पॉरीफेरा वाले, वो सब कहाँ रहते हैं? वो सब पानी में ही तो रहते हैं, कि रहते हैं कि नहीं रहते हैं? अब पानी में रहने वाले जीव जो होते हैं उनमें पाया जाता है सेल एग्रीगेट प्लान, ठीक है, सब में नहीं, सिर्फ पॉरीफेरा में अभी के लिए, ठीक है। सेल एग्रीगेट प्लान में अगर आप बात करें तो इनकी बॉडी में बहुत सारी ओपनिंग होती हैं। अगर हम लोग अभी पॉरीफेरा पढ़ने वाले पर फिर भी मैं बता देती हूँ, इन ओपनिंग्स को आप कहते हैं ऑस्टिया। क्या कहते हैं हम इन ओपनिंग को? इन ओपनिंग्स को प्यारे बच्चों हम कहते हैं ऑस्टिया। इस ऑस्टिया के माध्यम से ही पानी अंदर आता है और ऑस्कुलम जो ऊपर एक कॉमन ओपनिंग होती है उससे पानी बाहर जाता है। इनकी बॉडी में जो पानी अंदर आता है वो इनकी एक सिंगल ओपनिंग में खुलता है। सपोज that कि अगर मैं एक ऐसा बनाऊं डायग्राम आपके लिए, suppose that this is the sponge, this is the common opening called as osculum, ठीक है, इसे आप क्या कहते हैं? ऑस्कुलम कहते हैं, ठीक है, और इसे आप कहते हैं ऑस्टिया, ठीक है, ऑस्टियम भी कह सकते हैं। There are several opening in the body of the Porifera called as ostia, ठीक है। तो बहुत सारे छेद होते हैं जिसे आप कहते हैं ऑस्टिया। इसी ऑस्टिया के माध्यम से पानी अंदर आता है। क्योंकि हम एक स्पॉन्ज के बारे में बात कर रहे हैं तो इनकी जो सेंट्रल कैविटी रहती है इसे आप कहते हैं स्पॉन्जोसील। क्या कहते हैं भैया? स्पॉन्जोसील, ठीक है। तो जितना भी पानी अंदर आया वो सिर्फ सिंगल कैविटी में भरा रहा, इनके पास कोई पाइप माइप ट्यूब म्यूब नहीं है। तो जब आपकी बॉडी जो है अरेंज रहे सिर्फ और सिर्फ सेल के माध्यम से, जितना भी छेद वेद है पूरी बॉडी में फंसा हुआ है, पूरा जो पानी है वो छेद के माध्यम से अंदर आता है और छेद के माध्यम से ही बाहर जाता है, तो इसे आप कहते हैं सेल एग्रीगेट बॉडी प्लान, ठीक है। और जो भी पानी आता है वो इस कैविटी में भरा हुआ रहता है जिसे आप कहते हैं स्पॉन्जोसील, ठीक है। और मेरा चेहरा चमक रहा है कि नहीं चमक रहा है? एक लाइट ऑन हो गई है एक्चुअली, ठीक है। सो इसे आप कहते हैं स्पॉन्जोसील, ठीक। अब बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम है कि मेरा चेहरा बहुत चमकता है, भाई सब लाइट का कमाल है, बाकी कुछ नहीं है इसमें, ठीक, सब मिथ्या है। So this is called as spongocoel, okay. Now तो सेल एग्रीगेट आपको समझ में आया कि इसमें बॉडी के अंदर कोई ट्यूब नहीं है, बॉडी के अंदर एक कैविटी है। कैविटी में पानी कैसे आता है? क्योंकि बॉडी में बहुत सारे छेद है, इतने छेद करेंगे ना बस ठीक, तो पानी कहाँ से आता है? छेद से आता है और कैविटी में भर जाता है। इसे आप कहते हैं cell aggregate body plan. Best example इसका स्पॉन्जेस, पोरीफेरा फाइलम, ठीक है। नाउ अब हम लोग बात करेंगे ब्लाइंड सैक। अब ऐसा ना समझे कोई कि कोई अंधा है, ठीक है, ऐसा बिल्कुल नहीं समझना है कि अंधा बॉडी प्लान। अंधा बॉडी प्लान का मतलब ये होता है, ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान का मतलब ये होता है कि इन इस बॉडी में एक्चुअली इनके पास फूड पाइप तो होती है, ठीक है, इनके पास फूड पाइप तो होती है, पर प्रॉब्लम पता है इनके साथ क्या है? प्रॉब्लम ये है कि इनके पास माउथ तो होता है, they have mouth, look at this, this is the example of the hydra, they have mouth but they don't have anus. Madam खाते हैं तो निकालते नहीं है क्या? अरे निकालते हैं, इनकी बॉडी में बहुत जो जनरल बॉडी सरफेस है वो एक्सक्रीशन के लिए मदद करता है, ठीक है। सो, इनकी बॉडी में एक ही ओपनिंग होती है जिसे हम लोग कहते हैं mouth, they don't have anus. तो इनके पास सिर्फ और सिर्फ एक ओपनिंग है जिसका जिसका नाम है माउथ। यहीं से ये खाने को खाना खाते हैं और निकालते हैं बॉडी सरफेस से। Example is Ctenophora, Platyhelminthes and Coelenterata, ठीक है। ये नाम समझ सुनने में बड़े अजीब लग रहे होंगे ना, अभी नहीं लगेंगे, जब अपन लोग फाइलम पढ़ लेंगे ना तब ये लगेगा चुटकियों का खेल है, ये क्या है, बड़ा इजी है, ठीक है। तो अभी बिल्कुल भी टेंशन मत लो, जब अपन आगे बढ़ेंगे फाइलम पढ़ेंगे तो ये डिफिकल्टी आपकी खत्म हो जाएगी, ठीक है। सो ट्यू ब्लाइंड सैक प्लान आपको समझ में आया कि एक तरफ से अंधा है वो, एक तरफ से खुला हुआ नहीं है, मतलब एनस नहीं होता इनके पास, सिर्फ और सिर्फ माउथ होता है। नाउ थर्ड, अच्छा ये सब रब कर दूं, आपको समझ में आ गया। नाउ थर्ड अगर हम बात करें बॉडी प्लान की, which is the tube within tube plan, ठीक है। Tube within tube plan का मतलब ये होता है कि एक ट्यूब उसके अंदर दूसरी ट्यूब, ठीक है। मैडम ये कैसा प्लान है, ये तो हमें समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है। तो tube within tube plan क्या हो रहा है कि तुम्हारी बॉडी एक ट्यूब है बेटा, ठीक है, your body is a tube, ठीक। आपकी बॉडी क्या है, एक ट्यूब है, उसके अंदर एक कौन सी ट्यूब है, उसके अंदर एक ट्यूब है जिसका नाम है एलिमेंट्री कैनाल या फूड पाइप। बहुत सारे ऑर्गेनिज्म में फूड पाइप होती है कि नहीं होती? अच्छा तुम चिकन खाते हो उसके अंदर होती कि नहीं होती, तुम मटन खाते हो उसके अंदर होती होती कि नहीं होती? सो, बहुत सारे ऑर्गेनिज्म में फूड पाइप होती है, और जिन ऑर्गेनिज्म में भी फूड पाइप कंप्लीट होती है, मतलब माउथ भी हो और एनस भी हो, उनके में tube with in tube plan पाया जाता है। जैसे कि पहला एग्जाम्पल इज द नीमेटोडा. पहला एग्जाम्पल क्या है? नीमेटोडा, जिसको हम लोग एस्के हेलमिन्थ्स भी कहते हैं। एस्के हेलमिन्थ्स में माउथ होता है और एनस भी होता है, ठीक है। उसके बाद अर्थवॉर्म, जो कि किसका एग्जाम्पल है, जो कि एनालिडा का एग्जाम्पल है, इसके पास भी माउथ होता है और एनस होता है। Third example is what, salamander, ठीक है। तो इन सब में tube with in tube plan पाया जाता है। आप सब देख रहे हैं कि इन तीनों एग्जाम्पल्स में what is the common in between three, कि इनके पास, सबके पास एलिमेंट्री कैनाल है। तो बॉडी एक ट्यूब है जिसे हम ट्यूब कंसिडर कर रहे हैं, उसके अंदर एक ट्यूब है जिसका नाम है एलिमेंट्री कैनाल। तो जिस भी बॉडी में ट्यूब के अंदर ट्यूब है उसके अंदर जो है tube with in tube plan पाया जाता है। तो टी डब्ल्यू टी जो है it is the best and developed organisms example. तो टी डब्ल्यू टी उसी में पाया जाता है जो कि वेल डेवलप्ड होते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे लिखा भी हुआ है the digestive system is a continuous tube with an opening at each end. इसका मतलब ये है कि एक एंड पे माउथ है तो दूसरे एंड पे एनस है। Tube within tube body plan has been achieved in two different ways, ठीक है, वो मैं भी आपको थोड़ी देर में बताने वाली हूँ। एक होता है प्रोटोस्टोमेट, एक होता है ड्यूटीरोस्टोमेट, वो भी मैं आपको बताऊंगी। एग्जाम्पल निमेटे हेलमिन्थ्स के बाद, मतलब निमेटोडा के बाद, मतलब राउंड वॉर्म के बाद, ये तीनों एक ही नाम है, ठीक है। तो इनके बाद कॉर्डेटा तक ऑलमोस्ट सब में ही पाया जाता है tube with in tube plan, ठीक है। So what we have learned in the body plan, first body plan क्या था भैया साहब? पहला था सेल एग्रीगेट, दूसरा क्या था ब्लाइंड सैक, तीसरा क्या था tube within tube plan. Now tube within tube plan की बात अगर आप लोग कर ही रहे हैं तो इसमें भी दो वेज हैं। पहला वे क्या है? पहला वे है प्रोटोस्टोमेट और दूसरा वे है ड्यूटीरोस्टोमेट। आई बात समझ में? पहला वे है प्रोटोस्टोमेट और दूसरा वे है ड्यूटेरोस्टोमेट, ठीक है। अच्छा, प्रोटो का मतलब यहां पर क्या हुआ? पहले, और स्टोमा का मतलब क्या हुआ? माउथ, ठीक है मेरे लाल। तो प्रोटो का मतलब क्या हो गया? पहले, और स्टोमा का मतलब क्या हो गया मेरे बच्चे? माउथ, ठीक है। तो महाभारत के शकुनी जैसा साउंड कर रहा है, नो that, ठीक है। सो प्रोटोस्टोमेट आपको समझ में आया क्या है? तो अब ये समझिए क्या होता है। बॉडी में एलिमेंट्री कैनाल है, ठीक है, बॉडी के अंदर एलिमेंट्री कैनाल है, बढ़िया एलिमेंट्री कैनाल है, कोई टेंशन नहीं है। प्रॉब्लम पता है क्या है? प्रोटो का मतलब है पहले, स्टोमा का मतलब है माउथ, ठीक है। तो जिन ऑर्गेनिज्म में आपके ब्लास्टोपोर से सबसे पहले माउथ बने और एनस बाद में बने, ठीक है, माउथ पहले बने और एनस बाद में बने। अब मैडम हमें तो ये बताइए पहले ये ब्लास्टोपोर आपने क्या बोल दिया, ठीक है। देखिए जब हम लोग एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट पढ़ते हैं, ठीक है, बिल्कुल ध्यान से समझना, ठीक है, जब भी हम लोग एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट पढ़ेंगे, ठीक है, जब बच्चा माँ के पेट के अंदर आता है, ठीक है, तो या मैं कहूँ, अ, कि, अ, जाइगोट जो होता है जब वो डिवाइड होता है तो वो ब्लास्टुला बनाता है, ठीक है। ब्लास्टुला इज what, अभी आपको कुछ भी टेंशन नहीं लेना है, सब ट्वेल्थ क्लास में दिया हुआ है। तो जाइगोट क्या है? It is a single cell structure with a diploid nucleus, ठीक है, स्पर्म एंड ओवा मिक्स हुए। अब ये जाइगोट डिवाइड हुआ, जाइगोट डिवाइड हुआ ब्लास्टुला में। Blastula is what, it is, Nothing, uh, it is a group of cells, that is it, ठीक है, it is a group of cells. अब क्या करना है, अभी अपन को डिटेल में नहीं जाना है, पता चला ट्वेल्थ में पहुंच गए, ठीक है। So it is a group of cells. Then what is the gastrula? Gastrula भी एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट की एक स्टेज होती है, ठीक है, जिसमें हम क्या करते हैं कि ब्लास्टुला के, ब्लास्टुला पहली स्टेज है, गैस्ट्रुला दूसरी स्टेज है, ठीक है। तो ब्लास्टुला के अंदर जो सेल्स होती हैं उनको बेसिकली हमें तीन लेयर में अरेंज करना है। इन सेल्स को हमने कितनी लेयर में अरेंज करना है? तीन लेयर में अरेंज करना है, which is the ectoderm, endoderm and mesoderm. Done. अब ये एक्टोडर्म, एंडोडर्म, मीजोडर्म जो लेयर होती है, इन्हीं की वजह से आपकी बॉडी में सारे ऑर्गन्स बनते हैं, इसीलिए इसे आप कहते हैं जर्म लेयर। क्या कहते हैं? Germ layer. पर हमेशा ये याद रखिए कि एक ओपनिंग ऑफ द गैस्ट्रुला, ठीक है, सपोज that कि गैस्ट्रुला में आपने सेल का रीअरेंजमेंट किया और आपने तीन लेयर बना ली, ये लेयर किससे बनी है? सेल से बनी है। कौन सी सेल से बनी है? जो ब्लास्टो, ब्लास्टुला में पाई गई। ब्लास्टुला में सेल कहाँ से आई? जो जाइगोट के डिवीजन से बनी थी, ठीक। उनको रीअरेंज किया तो तीन लेयर में अरेंज किया, एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मीजोडर्म, आगे पढ़ने भी वाले हैं। पर एक ओपनिंग होती है जिसे आप कहते हैं ब्लास्टोपोर, ठीक है, या मैं कहूं कि जहां से गैस्ट्रुला खुलता है या जहां से गैस्ट्रुलर स्टेज की ओपनिंग होती है, ठीक है, मतलब कहीं से घुसने का रास्ता तो होगा, वहीं से सेल का डेवलपमेंट होता है। मतलब कोई, कोई भी एक एरिया जहां से सेल का डेवलपमेंट शुरू होगा गैस्ट्रुला के, उसे आप कहते हैं ब्लास्टोपोर। अब ये ब्लास्टोपोर फ्यूचर में ये डिसाइड करता है कि माउथ पहले बनेगा या एनस पहले बनेगा। तो जिन ऑर्गेनिज्म में ब्लास्टोपोर ये डिसाइड कर ले कि माउथ पहले बनेगा, it is called as protostomate, ठीक है, इसमें एनस जो होता है वो बाद में बनता है। हम ये मानते हैं कि जो भी ऑर्गेनिज्म है जिनमें ब्लास्टोपोर की वजह से माउथ पहले बनता है वो हमेशा लेस डेवलप्ड होते हैं, और जिनमें एनस पहले बनता है वो ज्यादा डेवलप्ड होते हैं। Example is what? Annelida, Arthropoda, Mollusca, ठीक है, आई बात समझ में? फिर से बताती हूँ, ठीक है, पहले ड्यूटेरोस्टोमेट बता दूं। अब इसी ब्लास्टोस्पोर, ब्लास्टोस्पोर की या ब्लास्टोपोर, नॉट स्पोर, ब्लास्टोपोर की वजह से अगर माउथ की जगह एनस पहले बन जाए तो ऐसे ऑर्गेनिजम्स को आप कहते हैं ड्यूटीरोस्टोमेट। आई बात समझ में? तो जब अगर ब्लास्टोपोर ने माउथ पहले बनाया तो it is called as protostomate, और अगर ब्लास्टोपोर ने एनस पहले बनाया तो it is called as deuterostomate. Example is Chordata, Hemichordata and Echinodermata. या मैं कहूं कि इकाइनोडर्मेटा के बाद सारे जितने हैं वो ड्यूटीरोस्टोमेट ही होते हैं। एक बार फिर से एक्सप्लेन करती हूं, ध्यान से देखिए। Blastopore, what is a blastopore? Blastopore is the opening of the gastrula stage. इस ओपनिंग से आप ये डिसाइड करते हैं कि पहले माउथ बनेगा या एनस बनेगा। गैस्ट्रुला क्या है? गैस्ट्रुला वो स्टेज है जहां पर तीन लेयर का फॉर्मेशन होता है, जिसे आप कहते हैं एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मीजोडर्म। ये तीन लेयर किससे बनी है? सेल से बनी है। सेल कहाँ से आई? ब्लास्टुला स्टेज से आई। ब्लास्टुला में क्या था? बंच ऑफ द सेल्स था। ये सेल किससे बनी? जाइगोट के डिवीजन से बनी, ठीक है। नाउ तो गैस्टुला का ओपनिंग जिस जहां पर होता है उसे आप कहते हैं ब्लास्टोपोर। अब प्यारे बच्चों, मेरे लाल, मेरे दुलार, अगर पहले इस ओपनिंग से बना मुंह तो आप क्या कहलाए? प्रोटोस्टोमेट। अगर ब्लास्टोस्पोर से, ब्लास्टोपोर, ब्लास्टोस्पोर मुझे याद आता है, फंगस पड़ा पड़ा के दिमाग खराब हो गया, ठीक। तो अगर ब्लास्टोपोर से पहले क्या बना एनस, तो आप क्या कहलाए? ड्यूटेरोस्टोमेट। तो ज्यादा बताओ कौन सा डेवलप्ड होगा? जिसमें भी कॉर्डेटा घुसा है, जिसमें भी कॉर्डेटा घुसा है, जिसमें भी कॉर्डेटा घुसा है वो हमेशा ज्यादा डेवलप्ड होगा। ये चीज अपने दिमाग में घुसा लो, ठीक है। तो बॉडी प्लान आपको समझ में आया, सेल एग्रीगेट बॉडी प्लान समझ में आया? हाँ समझ में आ गया होगा। फिर ब्लाइंड सैक समझ में आया, tube with in tube plan समझ में आया। Tube with in tube plan के जो है दो वे हैं, पहला है प्रोटोस्टोमेट, दूसरा है ड्यूटेरोस्टोमेट। अब हम लोग जो है सबसे इंपॉर्टेंट चीज के बारे में बात करने वाले हैं, which is the body cavity, ठीक है। ध्यान से समझिए, बॉडी कैविटी या इसी को आप कहते हैं सिलोम, ठीक है। अच्छा, अगर तुमसे पूछा जाए कि तुम्हारा एलिमेंट्री कैनाल जो है पेट से जुड़ा है क्या, पीछे से जुड़ा है क्या, तो क्या कहोगे तुम? मुझे बताओ, मुझे बताओ क्या कहोगे तुम? तुम ये कहोगे कि मैडम नहीं जुड़ा हुआ है। हमारी बॉडी में डाइजेस्टिव सिस्टम सेंटर पे पाया जाता है, थोड़े बहुत लिगामेंट्स वगैरह जुड़े हों, बात अलग है, ठीक है। तो what is a coelom? Coelom is the space between your gut, ठीक है, space between your gut and your body wall. मेरी बात को फिर से समझना जो मैं कह रही हूँ। What is the coelom? Coelom is the fluid filled cavity present in between your gut wall and your body wall. फिर से समझें, what is the coelom? Coelom से आया है सिलोमिक फ्लूइड। तो जब आपके गट वॉल और बॉडी वॉल के बीच की जगह में एक फ्लूइड भरा रहता है जिसे आप कहते हैं सिलोमिक फ्लूइड, और इस जगह को आप कहते हैं प्यारे बच्चों सिलोम, ठीक है। डेफिनेशन देखिए, डेफिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, स्कूल के काम आएगी, ठीक है। The presence or absence of a cavity in between the body wall and the gut wall. वाह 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 वाह, देखो लिखा है वही। तो जब आपके गट वॉल, गट क्या है? एलिमेंट्री कैनाल है मेरे भाई, ठीक, और बॉडी वॉल के बीच में जगह पाई जाए तो इसे आप कहते हैं सीलोम, ठीक है। अब हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती, नहीं है तो लेस डेवलप्ड है और है तो ज्यादा डेवलप्ड है, ठीक है। It is very important basis of the classification. So if organism do not have the space in between the gut wall and the body wall, it will categorized under the category of acoelomate. If they have, then they will categorize into the eucoelomate, true coelomate. अगर दिखता है पर नहीं है तो it is a pseudocoelomate, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर मैंने एक इमेज लगाई है जिससे आपको और ज्यादा समझ में आ जाएगा। विजुअल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। So this is the gut, बॉडी वॉल, गट वॉल, ठीक, एलिमेंट्री कैनाल मान लें, ठीक। उसके बाद ये है आपकी एंडोडर्म, ये जो ब्राउन कलर की गट वॉल के ऊपर कौन सी लेयर आपको दिखाई दे रही है, एंडोडर्म, ठीक है। ये आपकी फर्स्ट जर्म लेयर होती है, अभी आपको जर्म लेयर भी पढ़ाया जाएगा, ठीक है। तो ये होती है आपकी एंडोडर्म, ठीक। उसके बाद ये है आपकी this one is called as ectoderm. Ectoderm जो होती है ये आपकी बॉडी वॉल बनाती है। और आप क्या देख रहे हैं, ये येलो रेड वाला एरिया देखिए, दिस रेड वाला एरिया देखिए और ये वाला रेड एरिया देखिए, इन दोनों के बीच का जो स्पेस आपको दिखाई दे रहा है it is called as coelom. तो ये रेड वाला एरिया क्या लिखा हुआ, द रेड वाला इस area is called as mesoderm. तो आप क्या देख रहे हैं कि दो मीजोडर्म के बीच का स्पेस क्या कहला रहा है, सीलोम। और क्लियर कर रही हूं क्या है ये, आ जाइए देखिए। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि सीलोम कितने प्रकार के हो सकते हैं। जिन ऑर्गेनिज्म में सीलोम नहीं होता है उसे हम, उन्हें हम कहते हैं एसिलोमेट। क्या कहते हैं, एसिलोमेट। ध्यान से समझिएगा मेरी बात को जो मैं कह रही हूं, ठीक है। जिन ऑर्गेनिजम्स के पास क्या नहीं होता, जिन ऑर्गेनिजम्स के पास सीलोम नहीं होता उन्हें हम कहते हैं क्या, उन्हें हम कहते हैं एसिलोमेट। जैसे आप देखिए ये आपकी गट वॉल है और ये आपकी बॉडी वॉल है, ठीक है। सपोज that ये आपकी क्या है, ये है आपकी बॉडी वॉल, ठीक है, और ये आपकी क्या है प्यारे बच्चों, गट वॉल, ठीक है। अब तुम क्या देख रहे हो, इन दोनों के बीच में तुमको कोई स्पेस दिखाई देता है क्या? अरे गौर से देखो इसे, दरवाजे के पीछे क्या है, दरवाजे के पीछे कुछ नहीं है। दरवाजे के पीछे एक पिंक कलर की चीज भरी हुई है जिसे हम कहते हैं मीजोडर्म, ठीक है। Actually it is not the mesoderm, it is the type of tissue, ठीक है। यहाँ पर एग्जैक्टली मीजोडर्म अभी डेवलप नहीं हुई है, ठीक, it is a type of tissue. तो आप क्या देख रहे हैं कि गट वॉल और बॉडी वॉल के बीच में तो कोई जगह ही नहीं है, तो जब जगह ही नहीं है तो सीलोम है क्या? अरे नहीं है, ठीक है। तो जब आपकी डाइजेस्टिव वॉल, डाइजेस्टिव सिस्टम और बॉडी वॉल के बीच में कुछ ना जगह ना हो, उसमें मीजोडर्मल टिश्यूज भरे रहें, तो इसे आप कहते हैं acoelomate. Best example is the platyhelminths, ठीक है। Best example is what, it is the platyhelminths, या इसी को आप कहते हैं फ्लैट वॉर्म। आई बात समझ में? सो फ्लैट वॉर्म जो होते हैं ये होते हैं, भले ही इनके पास तीनों लेयर हैं, ठीक है, फ्लैट वॉर्म के अंदर तीनों जर्म लेयर होती हैं, एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मीजोडर्म, फिर भी इनके पास सीलोम नहीं होता, ठीक है। Example is platyhelminths. Now pseudocoelomate की बात करते हैं हम लोग। देखो ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, सब लोग देखेंगे इधर। सो, अब आप क्या देख रहे हैं कि ये तो हो गई आपकी गट वॉल, ठीक है, ये क्या हो गई आपकी गट वॉल, ठीक है, ये क्या हो गई आपकी बॉडी वॉल, ठीक है, ओके।
और ये बीच का जो स्पेस है, ये देखो बीच का जो स्पेस है, ये सबको लग रहा है थोड़ी तो खाली जगह है ना, अरे नहीं, ऐसी खाली जगह नहीं होनी चाहिए, पूरी खाली जगह होनी चाहिए, ठीक है। जैसे ये है पूरी खाली जगह होनी चाहिए, और अगर नहीं है तो मतलब सीलोम भी नहीं है। तो आप समझना कि हमेशा सीलोम उनके में ही बनता है जिनके में तीनों जर्म लेयर होती हैं, एक्टोडर्म, एंडोडर्म, मीजोडर्म। ये तीनों जर्म लेयर जो होती हैं उसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो सीलोम बनाने के लिए होती है वो होती है मीजोडर्म। कौन सी लेयर होती है प्यारे बच्चों? मीजोडर्म। आई बात समझ में? अच्छा, अब एक और बात समझें आप। मैडम आपने बोला तीन जर्म लेयर होगी तो सीलोम बनेगा, प्लेटेहेलमिन्थ्स में आपने बताया तीनों लेयर है पर उसमें नहीं है। इसका मतलब ये कि उनके बीच में जो मीजोडर्मल टिश्यूज भरे अभी वो डिफरेंशिएटेड या डिवाइड नहीं हुए हैं, जिसकी वजह से एक्टोडर्म और एंडोडर्म के बीच का स्पेस खाली नहीं हुआ है और जिसकी वजह से स्पेस नहीं बन पाया, और इन्हें ही हम एसिलोमेट कहते हैं। पर कभी-कभी मीजोडर्म ही मेन रीजन है भैया सीलोम बनाने का, ठीक है। Mesoderm is the middle layer जो कि सबसे आखिरी में बनती है, बनना पहले चाहिए बनती आखिरी में। तो आप क्या देख रहे हैं, गट वॉल, यहाँ स्पेस है, ठीक है, ये है आपकी बॉडी वॉल। कायदे से इन दोनों के बीच में खाली जगह होनी चाहिए, पर खाली जगह नहीं है क्योंकि इसमें जो मीजोडर्मल टिश्यू थे, ठीक है, वो जो मीजोडर्म लेयर थी वो क्या थी, वो पाउच के फॉर्म में पाई जाने लगी, जबकि उसको जो है खाली जगह छोड़नी चाहिए थी पर उसने नहीं छोड़ी। वो किस फॉर्म में आने लगी, पाउच के फॉर्म में आने लगी। तो अब यहाँ पर कोई खाली जगह ही नहीं है। जब कोई खाली जगह ही नहीं है तो सिलोम है क्या? नहीं। तो स्यूडोसिलोमेट इसको अपन कहते हैं। देखने में लगेगा कि जगह है पर जगह नहीं है। तो जब देखने में लग रहा है कि जगह है तो तुम्हें लग रहा है कि हो सकता है, पर एक्चुअली ये जगह नहीं है क्योंकि मीजोडर्म इसमें किस फॉर्म में प्रेजेंट है, बीच में सिलोम में, पाउच के फॉर्म में, ठीक है। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो लेयर होती है सिलोम बनाने में एक्चुअली वो मीजोडर्म ही होती है। अगर मीजोडर्म नहीं होगी ना बच्चों तो सिलोम नहीं बनेगा, ठीक है। एक्टोडर्म एंडोडर्म तो पहले ही बन जाती है, सबसे आखिरी में मीजोडर्म बनती है। तो जिनके में मीजोडर्म होती है ना उन्हीं के में सिलोम होता है, जिनके में नहीं होती उनके में नहीं होता। स्यूडोसिलोमेट देखिए क्या होता है, body cavity is not completely lined with the mesoderm, ठीक है। मीजोडर्म जो है आप क्या देख रहे हैं कि गट वॉल के ऊपर, इधर देखो ये गट वॉल है आपकी, गट, गट वॉल, ठीक है, और उसके ऊपर भी मीजोडर्म है, ये बॉडी वॉल के पास भी मीजोडर्म है। यहाँ पर आप क्या देख रहे हैं कि ना तो बॉडी वॉल के ऊपर एग्जैक्टली मीजोडर्म है और ना ही गट वॉल के ऊपर मीजोडर्म है। तो यहाँ पर मीजोडर्म ना तो गट वॉल को कवर कर रही है और ना तो बॉडी वॉल को कवर कर रही है, और वो किस फॉर्म में पाई जा रही है, वो पाउच के फॉर्म में पाई जा रही है, ठीक है। Mesoderm is present as the scattered pouch in between the ectoderm and the endoderm, ठीक है। सो ये क्या हो गई आपकी एक्टोडर्म, ये क्या हो गई एंडोडर्म, ये हो गई गट वॉल, और बीच का स्पेस होना चाहिए सिलोम, पर मीजोडर्म पाउच के फॉर्म में पाए जाने लगे, इसलिए वहां पर आपको किसी भी प्रकार का कोई स्पेस ही अच्छे से नहीं दिखाई दे रहा है। तो इसे आप कहते हैं स्यूडोसिलोमेट। देखने में लगता है कि है पर है नहीं।
इस जो है ये वाला NCERT का डायग्राम है, इसका आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अच्छा, इसी के साथ हम लोग अब नया जो सिलोम है वो शुरू करने वाले हैं। तो ए सिलोम में हम लोगों ने क्या सीखा? एसिलोमेट वो ऑर्गेनिज्म होते हैं जिनके पास एक्टोडर्म और एंडोडर्म के बीच में जगह खाली नहीं होती है, क्योंकि उनके बीच में मीजोडर्म जो पाया जाता है वो सॉलिड स्टेट में रहता है या सॉलिड मीजोडर्म पाया जाता है, जिसे हम मीजनकाइम या पैरेन्काइमा भी कह सकते हैं। ठीक है, सो सॉलिड मीजोडर्मल टिश्यूज देखो, ध्यान से देखो, तो ये क्या हो गया अपना एक्टोडर्म, ये हो गया, ये हो गया एंडोडर्म, और ये जो मीजोडर्म आपको दिखाई दे रहा है ना, एक्चुअली ये सॉलिड होता है, इसे जिसकी वजह से सीलोम नहीं बन पाता। तो आपने ये देखा कि तीन जो जर्म लेयर हैं उसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो जर्म लेयर होती है वो होती है मीजोडर्म, जो कि सीलोम बनाने के लिए ज़रूरी है। ठीक है, अब यहाँ पे ये मीजोडर्म जो है ये सॉलिड है, ये डिफ्रेंशिएट नहीं हो पा रही है, ये अलग ही नहीं हो पा रही, तो बीच में जगह खाली ही नहीं होगी। एक इनके और इनके बीच में जगह खाली चाहिए, वो जगह खाली नहीं हो पाई क्योंकि वहाँ मीजोडर्मल टिश्यूज घुसे हुए हैं ना। तो स्यूडोसिलोमेट में तुमने क्या सीखा? स्यूडोसिलोमेट में प्यारे बच्चों तुमने ये सीखा कि एक्टोडर्म भी है, एंडोडर्म भी है, गट भी है, कोई दिक्कत नहीं, पर मीजोडर्म जो होना चाहिए वो सिर्फ सिलोम बनाना चाहिए, एक प्रॉपर खाली जगह बनानी चाहिए, पर वो नहीं बनाता, वो टिश्यू के फॉर्म में इनके बीच में पड़ा रहता है। ये NCERT का डायग्राम है, ठीक है, तो इसलिए इसे आप कहते हैं स्यूडोसिलोम। देखने में लगेगा कि खाली जगह है, पर वहां खाली जगह कहाँ है? वहां तो मीजोडर्म फैला हुआ है in the form of pouches. Example is round worm Aschelminths. ठीक है, तीनों ट्रिप्लोब्लास्टिक हैं, तीनों के पास जर्म लेयर है, मतलब दोनों के पास जर्म लेयर है। एसिलोमेट वाले प्लेटेहेलमिन्थ्स के पास भी जर्म लेयर है, एस्केहेलमिन्थ्स, निमेटोडा, निमेटेहेलमिन्थ्स, राउंड वॉर्म, इनके पास भी तीनों जर्म लेयर है, पर फिर भी ये सिलोम नहीं बना पा रहे हैं। दिखता है इनका सिलोम है, पर ये सिलोम नहीं है, क्योंकि इनकी मेसोडर्मल टिश्यू जिन्हें सिलोम बनाने चाहिए एक्चुअली वो तो पाउच के फॉर्म में सिलोम में ही घूम रहे हैं। ठीक है, आई बात समझ में? नाउ आप समझना ध्यान से। अब हम लोग बात कर रहे हैं यूसिलोमेट की। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, यूसिलोमेट के बारे में बात करते हैं। इधर देख लो, आओ यहाँ से आपको और समझ में आएगी। देखो यहाँ पर तुमने ये देखा, ए, ये देखो सपोज that ये वाला डायग्राम, अरे ये कहाँ गया, ये सपोज that कि ये तुम्हारी मीजोडर्म है, बिल्कुल ध्यान से समझना, ठीक है। अब ये बीच से स्प्लिट हो जाए, ठीक है, यहाँ से इसके दो भाग कट जाएं, एक भाग बन गया ये, और ये ऐसे करके फैल जाए, तो बीच की जगह खाली हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी? अरे बोलो ना। ये सपोज that आपकी मीजोडर्म है पिंक वाली, बीच में ये कट जाए ऐसे करके और फिर ऐसे करके फैल जाए, फैल जाएगी तो इन दोनों के बीच में जगह खाली हो गई ना, फट गई ऐसे तो बीच में जगह खाली हुई, इसी को सिलोम कहते हैं। ये आपका पहला वाला डायग्राम क्लियर कर रहा है। देखो पहले मीजोडर्म कैसी थी, पहले मीजोडर्म पाउच के फॉर्म में थी, वो मानेंगे नहीं। अब मीजोडर्म क्या हो गई, ये एक्टोडर्म तो था ही, जिसे आप क्या कहते हैं बॉडी वॉल, क्या कहा आपने? बॉडी वॉल कहा, कहा कि नहीं कहा? ठीक है, और ये आपकी हो गई गट वॉल, ठीक है, और गट वॉल के ऊपर, गट के ऊपर ये हो गई आपकी गट, गट के ऊपर कौन सी होती है? एंडोडर्म, और बॉडी वॉल के ऊपर कौन सी, बॉडी वॉल के ऊपर कौन सी होती है? एंडो, एक्टोडर्म, ठीक है। तो गट वॉल के ऊपर कौन सी होती है? एंडोडर्म, और बॉडी के ऊपर कौन सी होती है? एक्टोडर्म। अब बीच की जो मीजोडर्म थी वो स्प्लिट हो गई, कट गई, तो एक पार्ट किसने कवर कर लिया? बॉडी वॉल को, और एक पार्ट किसने कवर कर लिया? गट वॉल को। और इसके बीच की जो जगह आपको खाली दिखाई दे रही है एक्चुअली वो क्या है? सिलोम। फिर से मेरी बात को समझना मैं क्या कह रही हूँ। देखो ये क्या है आपकी बॉडी वॉल, बॉडी वॉल को कौन कवर करके रखा हुआ है? बॉडी वॉल को एक्टोडर्म कवर करके रखा हुआ है, ठीक है। अब अगर मैं देखूं ये है आपकी गट, गट को कौन कवर करके रखा हुआ है? एंडोडर्म, ठीक। अब दोनों के बीच में कौन सी लेयर है? मीजोडर्म, ठीक है। अब मीजोडर्म फट जाए, मीजोडर्म क्या हो जाए? फट जाए बीच से, तो एक पार्ट किसको कवर कर रहा है? एक पार्ट किसको कवर कर रहा है? बॉडी वॉल को, और एक पार्ट किसको कवर कर रहा है? गट वॉल को। और इन दोनों के बीच की जगह क्या होती है? सिलोम। तो सिलोम कैसे बनता है कि मीजोडर्म बीच से फट जाए, तो एक पार्ट मीजोडर्म बीच से फट जाए, एक पार्ट किसको कवर कर ले? बॉडी वॉल को, और एक पार्ट किसको कवर कर ले? गट वॉल को, ठीक है। तो सपोज that कि ये अगर आपको मैं दिख रही हूँ, सपोज that ये मेरी बॉडी है, ठीक है, मीजोडर्म बीच से फट जाएगी, तो एक पार्ट किसको कवर करेगा? आपकी एलिमेंट्री कैनाल गट वॉल को, और एक पार्ट किसको कवर करेगा? आपकी बॉडी वॉल को। और बीच की जो खाली जगह इसको क्या कहते हैं अपन? सिलोम, जिसमें ऑर्गन्स वगैरह पाए जाते हैं, ठीक है। आई बात समझ में? तो अब आप ये वाला भी डायग्राम देख सकते हैं। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। देखो तो एक्टोडर्म है ये जो कि बॉडी वॉल की लेयर होती है, ठीक है। ये एंडोडर्म है जो कि गट वॉल की या डाइजेस्टिव कैविटी की लेयर है। बीच में मीजोडर्म किस फॉर्म में? सॉलिड फॉर्म में, तो यहाँ सिलोम नहीं बन सकता, ठीक है। अब सीडोसिलोम में क्या है कि यहाँ पर मीजोडर्म आपको दिख रहा है, पर मीजोडर्म किस फॉर्म में पाया जा रहा है? पाउच के फॉर्म में पाया जा रहा है, ठीक है। तो हमें ऐसा लगेगा कि सिलोम है, पर एक्चुअली सिलोम नहीं है। पर यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो मीजोडर्म बीच से फट गया, एक पार्ट किसने कवर कर लिया? एक पार्ट कवर कर लिया गट का, और दूसरा मीजोडर्म का पार्ट किसने कवर कर लिया? किसको कवर कर लिया? बॉडी वॉल को। बीच की जगह खाली हो गई, बीच की जगह को आप क्या कहते हैं? सिलोम। किसमें पाया जाता है? मोलस्का में पाया जाता है, एनिलिडा में पाया जाता है, ऑर्थोपोडा में पाया जाता है, इकाइनोडर्मेटा में और कॉर्डेटा में। सीडोसिलोमेट किसमें पाए जाते हैं? नीमेटोडा या एस्केहेलमिन्थ्स या राउंड वॉर्म, ठीक। और एसिलोमेट किसमें पाए जाते हैं? प्लेटीहेलमिन्थ्स में, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं, थोड़ा इसका डिटेल देख लें क्या लिखा हुआ है इसमें। आ जाओ आ जाओ। Eucoelomate, these are the secondary body cavities, ठीक है, these are the secondary body cavities, all the side by the, uh, covered by the mesodermal tissue. मतलब ये गट वॉल भी कवर किससे है? मीजोडर्म से, और बॉडी वॉल भी किससे कवर है? मीजोडर्म से। दोनों के बीच का स्पेस क्या होता है?
क्या होता है? सिलोम। तो सिलोम जो है वो इधर भी मीजोडर्म है, इधर भी मीजोडर्म है, बीच की जगह क्या होती है? बीच की जगह क्या होती है? सिलोम। मीजोडर्म के नीचे क्या होता है? एंडोडर्म। एंडोडर्म के नीचे क्या है? गट, ठीक है। इधर क्या है? मीजोडर्म के बाद क्या है? बॉडी वॉल। बॉडी वॉल के बाद क्या है? एक्टोडर्म, ठीक है। आप समझना, the true coelom arises within the mesoderm, ठीक है। जितना भी ट्रू सिलोम होता है वो एक्चुअली दोनों मीजोडर्म है ना, दोनों मीजोडर्म के बीच की तो जगह है वो, ठीक है। अब ये दो प्रकार के हो सकते हैं, या मैं ये कहूं कि जो सिलोम होता है वो दो प्रकार का हो सकता है, ये दो तरीके से बन सकता है। एक होता है साइजोसिलोम और एक होता है एंट्रोसिलोम, ठीक है। अब मेरी बात को समझना, मैंने इसके भी इमेज लगाए हैं आपको और ज्यादा क्लियर हो जाएगा। देखो ध्यान से, पहले इमेज समझा दूं, ध्यान से देखो। अब ये क्या है आपका मीजोडर्म, बिल्कुल ध्यान से समझेंगे, बिल्कुल बिल्कुल ध्यान से समझिए। अब क्या हुआ, ये है आपका मीजोडर्म, ये है आपका एंडोडर्म, ये है आपकी, लिख दूं क्या, ये है आपकी गट, ठीक है, ये आपका है मीजोडर्म, ठीक है, और ये है आपका बॉडी वॉल या एक्टोडर्म, ठीक। ये आपकी क्या हो गई, एंडोडर्म, ये हो गई आपकी एक्टोडर्म, ठीक। अब ये मीजोडर्म क्या हुई, ध्यान से समझना, ये मीजोडर्म क्या हुई, बीच से स्प्लिट हो गई। तो बीच से स्प्लिट जब हुई, मैं किसी और कलर से लिख देती हूँ, लाइक ब्लैक से लिख देती हूँ। ये जो बीच की जगह आपको दिख रही है, जो कि मे बी आपको ना विजिबल हो, पर इन दोनों ये स्प्लिट हो गई, इन दोनों के बीच में जगह खाली हुई, जिसे आप कहते हैं सीलोम। क्या कहते हैं, सीलोम। तो जब आपके मीजोडर्म स्प्लिट हो जाए इस तरीके से, तो इसे आप क्या कहते हैं, इसे आप कहते हैं आपका सीलोम। अब ये किसमें होता है, साइजोसिलोम किसमें होता है? साइजोसिलोम कुछ नहीं, मीजोडर्म बीच में भरा हुआ है, मीजोडर्म जो है अपनी ग्रोथ करेगा, सेल बढ़ाएगा और बीच से स्प्लिट हो जाएगा, बीच की जगह खाली हो जाएगी। पर ड्यूटेरोस्टोमेट में क्या होता है, ड्यूटेरोस्टोमेट में देखिए एंडोडर्म से ही मीजोडर्म जुड़ा हुआ है, एंडोडर्म से ही क्या जुड़ा हुआ, मीजोडर्म। ये क्या करेगा, एंडोडर्म से पहले अलग होगा, ठीक है, फिर ग्रोथ करेगा और फिर स्प्लिट होगा। तो जब मीजोडर्म एंडोडर्म से ना जुड़ा हुआ हो और स्प्लिट होकर बीच की जगह खाली करके बनाए तो उसे कहते हैं साइजोसिलोम। पर जब एंडोडर्म से जुड़ा हुआ हो फिर अलग हो और फिर जाके कैविटी बनाए तो it is called as enterocoelom. तो जितने भी प्रोटोस्टोमेट होते हैं जिनके में माउथ पहले बनता है और एनस बाद में होता है, इनमें होता है साइजोसिलोम, ठीक है। मीजोडर्म बीच में है, फट गया और बीच की जगह खाली हो गई, ठीक है, ये होते हैं साइजोसिलोम। पर अगर एंडोडर्म से निकले मीजोडर्म और फिर फटे और फिर जगह खाली हुई हो तो इसे कहते हैं आपका एंटेरोसिलोम। जितने भी ड्यूटेरोस्टोमेट और वेल डेवलप्ड ऑर्गेनिज्म होते हैं जिनके में एनस पहले बनता है और माउथ बाद में बनता है, उनके में एंटेरोसिलोम पाया जाता है, ठीक है। अब आगे इसके बारे में पढ़ लो, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। यूसिलोमेट जो होते हैं ये दो प्रकार के हो सकते हैं, साइजोसिलोम, ठीक है। साइजोसिलोम मैंने आपको बताया कि एक्टोडर्म और एंडोडर्म के बीच में या बॉडी वॉल गट वॉल के बीच में मीजोडर्म है, स्प्लिट हो जाएगा, दोनों के बीच की जगह खाली हो जाएगी। किसके? मीजोडर्म स्प्लिट हुआ, दोनों के बीच की जगह खाली हो गई, ठीक है। अब It is formed by the splitting of mesodermal bands, जो कि मैंने आपको अभी बताया, ठीक है। जबकि एंट्रोसिलोम क्या होता है? It is formed from the pouches, ठीक है। तो ये कैसा होता है? एक्टोडर्म एंडोडर्म से जुड़ा होता है, पहले अलग होता है और फिर स्प्लिट होता है, ठीक है। Example is Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata और कॉर्डेटा, ठीक है। एनेलिडा के अंदर कौन आता है? केचुआ। आर्थ्रोपोडा के अंदर कौन आता है? बर्ड, बर्ड सॉरी बोल रही हूँ मैं, इंसेक्ट्स। मोलस्का के अंदर स्नेल वगैरह, इकाइनोडर्मेटा के अंदर स्टारफिश, हेमिकॉर्डेटा के अंदर हर्डमानिया वगैरह, और कॉर्डेटा के अंदर हम लोग आते हैं। जबकि साइजोसिलोम जो होते हैं, जितने भी इसके पहले के होते हैं उन सब में यही पाया जाता है। अब देखो साइजोसिलोम क्या है? Basically schizocoelom developed by the splitting of the mesoderm. Example Annelida, Arthropoda, Mollusca. जबकि एंटेरोसिलोम, अगर मैंने यहाँ, अगर मैंने कलेक्टिवली यहाँ पर यूसिलोमेट के एग्जाम्पल मैंने बताए, यूसिलोमेट में मैंने आपको बताया ये सारे यूसिलोमेट हैं, ठीक है। ये पूरे क्या हैं बच्चों? यूसिलोमेट हैं। इसमें साइजोसिलोमेट भी है और एंटेरोसिलोमेट भी है, ठीक है। पर एंटेरोसिलोमेट का सेपरेटली एग्जाम्पल क्या है? इकाइनोडर्मेटा, हेमिकॉर्डेटा और कॉर्डेटा। जबकि साइजोसिलोम का एग्जाम्पल क्या है? एनेलिडा, आर्थ्रोपोडा एंड मोलस्का, ठीक है। ये इसका एग्जाम्पल है, ठीक। अब मेरी बात को ध्यान से समझना, मैं फिर से आपको एक बार क्विक रिवीजन दे रही हूँ। सीलोम क्या होता है? Coelom is nothing, it is the space between the two mesodermal layer, ठीक है। तो एंडोडर्म, ठीक है, so this is the endoderm and this is the ectoderm, ठीक है। तो गट वॉल और बॉडी वॉल जो है ये दोनों कवर्ड रहती हैं एक ही लेयर से, जिसका नाम है मीजोडर्म। मीजोडर्म बीच में पाई जाती है, जब ये स्प्लिट हो जाती है तो एक पार्ट किसको कवर कर लेता है? बॉडी वॉल को, और एक पार्ट किसको कवर कर लेता है? गट वॉल को। इसके बीच में जो जगह खाली हुई इसको आप कहते हैं सीलोम, ठीक है। अब सीलोम में अगर ये जगह खाली ना हो तो एसिलोमेट, जगह पाउच मीजोडर्म इनको स्प्लिट हो जाना चाहिए, पर अगर वो पाउच के फॉर्म में बीच में भर गए तो सीडोसिलोमेट, अगर स्प्लिट हो गए प्रॉपरली और खाली किए तो साइजोसिलोमेट, अगर एंडोडर्म से जुड़े थे बाद में अलग हुए और फिर स्प्लिट हुए तो एंटेरोसिलोमेट, ठीक है। सो आपने समझ में आया कि what is the coelom? It is the fluid filled space in between the gut wall and the body wall, but the शर्त विल इज कि शर्त विल बी कि गट के ऊपर भी मीजोडर्म होनी चाहिए, ठीक है, मतलब एंडोडर्म के ऊपर मीजोडर्म होनी चाहिए या गट भी कवर्ड होनी चाहिए मीजोडर्म से, और आपकी बॉडी वॉल भी कवर होनी चाहिए मीजोडर्म से, दोनों के बीच का स्पेस ही कहलाता है सीलोम, ठीक है। सो अगर if the mesoderm is absent बच्चा लोग तो सीलोम नहीं बनेगा, ये चीज याद रखना। So space in between the gut wall and the body wall is called as coelom. There are three types of coelomatic, uh, characteristics. Number one, acoelomate, no coelom, example is platyhelminthes. Number two is pseudocoelomate, example is roundworm, and number three is the eucoelomate, example is chordates, ठीक है। Eucoelomate के दो टाइप, साइजोसिलोम एंड एंट्रोसिलोम। साइजो के सिलोम के एग्जाम्पल हैं एनेलिडा, ऑर्थोपोडा, मोलस्का, जबकि Hemichordata and Chordata shows the enterocoelom. Enterocoelom और साइजोसिलोम नहीं भी आएगा तो टेंशन नहीं, तीन पार्ट आपको पता होने चाहिए। So I hope you learn and enjoy the video, समझ में आया होगा।
थोड़ा सीलोम में कंफ्यूजन हो सकता है, इसलिए मैंने बार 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 बोला है, और अगर फिर भी ना आए प्लीज let me नो, फिर से मैं आपको पढ़ा दूंगी, कोई स्ट्रेस नहीं लेना है। So see you in the next class. Next class में मिलते हैं किसी एक नई चीज के साथ। Thank you so much.